आज का हमारा जो विषय है वो है संप्रेषण, कम्युनिकेशन। कम्युनिकेशन एक, संप्रेषण एक ऐसा विषय है जिसके बारे में जितनी सहजता से हम लोग अपने आप को ये महसूस करते हैं कि हम जानते हैं इसके बारे में, ये विषय इतना सरल है नहीं। कीथ डेविस ने कहा, एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति तक सूचनाओं और विचारों को पहुँचाने की विधि संप्रेषण है। एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति तक, महत्वपूर्ण है बात ये। तो दो बातें, एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति तक नंबर एक, सूचनाओं और विचारों को पहुंचाना नंबर दो, और इनकी विधि दैट is communication, संप्रेषण है। इसी चीज को न्यूमैन और समर ने कहा, दो या दो से ज्यादा आदमियों के बीच तथ्यों, विचारों, राय, सूचनाओं तथा भावनाओं के विनिमय को संप्रेषण कहा जाता है। यानी कि न्यूमैन साहब कीथ डेविस साहब से एक कदम और आगे निकल गए। उन्होंने न केवल तथ्यों और विचारों की बात की, उन्होंने साथ में सूचनाओं और भावनाओं की भी बात की। अगर कोई व्यक्ति, कोई ह्यूमन बीइंग अपनी भावनाएँ भी दूसरे व्यक्ति तक पहुँचा रहा है, भले ही वो मौन रूप में पहुँचा रहा है, तो वो भी संप्रेषण है। किसी व्यवसाय में, बिजनेस में इस संप्रेषण की, इस कम्युनिकेशन की बहुत आवश्यकता पड़ती है। कोई भी व्यवसाय तब तक कामयाब नहीं हो सकता जब तक कि उसमें कार्यरत व्यक्तियों के बीच में कोई संप्रेषण ना हो। न केवल कार्यरत बल्कि उससे संबंध रखने वाले सभी व्यक्ति, चाहे वो ग्राहक हों, चाहे वो मालिक हों, चाहे वो श्रमिक हों, चाहे वो शासकीय अधिकारी हों, आपको संप्रेषण तो करना ही पड़ेगा, उनके साथ कम्युनिकेशन तो करना ही पड़ेगा। अगर इस आधार पर देखा जाए तो कम्युनिकेशन की कुछ एक विशेषताएँ होती हैं। पहली, संप्रेषण एक सतत प्रक्रिया, लगातार चलेगी, टूटती नहीं है। जिस मिनट आप किसी भी व्यक्ति से अब संपर्क करते हैं, चाहे प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष, सामने या नहीं, पीठ पीछे, इससे कोई मतलब नहीं। जैसे ही आप उससे संपर्क करते हैं, संप्रेषण शुरू हो जाता है और तब तक चलता रहता है जब तक कि आप उस व्यक्ति के संपर्क में हैं। संदेश ये जो हम दे रहे हैं, ये आदान और प्रदान निरंतर चलता रहेगा। कई बार हमने नोट किया होगा तो देखा होगा कि हम आ, किसी सभा में, किसी मीटिंग में हम चुप बैठते हैं, लेकिन बावजूद इसके हमारी भाव भंगिमाएँ, हमारे चेहरे के भाव, हमारे बॉडी लैंग्वेज दूसरे व्यक्ति को सब कुछ बता देती है कि हम एंजॉय कर रहे हैं, हम बोर हो रहे हैं या हमें इसमें रुचि नहीं आ रही है। तो संप्रे और ये प्रक्रिया ऐसा नहीं है कि आपने एक बार किया, रुक गए और हो गया, नहीं, जब तक आप संपर्क में रहेंगे लगातार ये चलती रहेगी। दूसरी विशेषता है, संप्रेषण के लिए कम से कम दो व्यक्तियों की आवश्यकता होती है, required at least two people. भाई हम बात कहेंगे तो कोई सुनने वाला भी तो चाहिए। अगर हम अपने मन में अपने आप से बातें कर रहे हैं तो ये मोनोलॉग कहलाएगा, संप्रेषण नहीं। हम किसी को कुछ प्रेषित नहीं कर रहे हैं। तो संप्रेषण में कम से कम दो व्यक्ति आवश्यक होते हैं, जिनमें से संदेश देने वाले को संप्रेषक और संदेश ग्रहण करने वाले को संप्रेषण ग्राही कहा जाता है। यहां पर गौर करने वाली बात तीसरी विशेषता है, संदेश अनिवार्य है। संप्रेषण में कुछ ना कुछ प्रेषित जरूर होगा, अनिवार्य है इसके अंदर संदेश कोई ना कोई, चाहे वो मौखिक हो, भावभंगिमा हो, कोई सूचना हो, कोई विचार हो, कोई लिखित पत्र हो, मौखिक हो, कुछ भी होगा, लेकिन कोई ना कोई संदेश आवश्यक रूप से दिया जाएगा। यह संप्रेषण औपचारिक या अनौपचारिक भी हो सकता है। औपचारिक जैसे आपके कार्यालय के अधिकारी, आपके शिक्षक आपको किसी मीटिंग को अटेंड करने के लिए बुलाते हैं, औपचारिक। लेकिन वहीं आप जब रेसेस में या प्लेग्राउंड के अंदर अपने टीचर से, अपने अधिकारी से मुलाकात करते हैं, अनौपचारिक है। ये संपूर्ण रूप से किसी भी संगठन की संरचना पर निर्भर करेगा। अगर हम एग्जाम्पल के तौर पर या उदाहरण के रूप में बात करें तो मैं उदाहरण देना चाहूँगा गूगल का। मैं उदाहरण देना चाहूँगा आज वर्तमान में कार्यरत IT companies का, जहाँ पर सारा संप्रेषण अनौपचारिक होता है। कोई अधिकारी के तौर पर अपने आप को प्रस्तुत नहीं करता। बड़े से बड़ा अधिकारी होगा, छोटे से छोटा, कनिष्ठ से कनिष्ठ वहाँ पर कार्यरत अधिकारी होगा, सब एक दूसरे को नाम से बुला रहे होंगे और काम के ऊपर फोकस करते हैं। काम मुख्य है, that is अनौपचारिक, वहाँ मुख्य चीज वही है। तो ये संप्रेषण औपचारिक भी हो सकता है और अनौपचारिक भी। संप्रेषण एक द्विमार्गीय क्रिया है। द्विमार्गीय मतलब टू वे।
ऐसा नहीं होगा कि मैं अपने बात कहता रहूँगा, मेरे तक कोई बात वापस नहीं आएगी। तो संप्रेषण करते समय दोनों बातें, मुझे कम्युनिकेट करना है तो वो टू वे है, कम्युनिकेट करूँगा, बदले में उसका मुझे आंसर, उसका उत्तर, उसका प्रभाव वो प्राप्त होगा। यहाँ कई बार प्रश्न उठता है कि एक अधिकारी अगर अपने कर्मचारी को बुलाता है, उसको डांटता है और उस प्रोसेस में वो कर्मचारी चुप है, तो क्या ये संप्रेषण है? हाँ, ये भी संप्रेषण है, ये भी कम्युनिकेशन है। अधिकारी ने अपनी जो भी बातें कही उसमें उसने अपनी शारीरिक भावभंगिमा नंबर एक, अपने बोलचाल की भाषा, अपने विचार, अपनी पीड़ा, अपने ग्रेवियंसेस वो अपने कर्मचारी तक पहुंचाए। कर्मचारी ने भले ही अपने बॉस का, अपने अधिकारी का सम्मान करते हुए कुछ भी ना बोला हो, तथापि उसका चेहरा, उसकी बॉडी लैंग्वेज ये बिल्कुल स्पष्ट कर देगी कि वो उस व्यक्ति ने, उस कर्मचारी ने उस कम्युनिकेशन को ग्रहण किया या नहीं किया। तो प्रत्येक कम्युनिकेशन आपका द्विमार्गीय होता है। इस कम्युनिकेशन के लिए आपको एक उचित माध्यम की भी जरूरत होती है। यह उचित माध्यम समय, काल, परिस्थितियाँ, संस्था, इन सब पर निर्भर करती है। रात को सोते समय आपका संप्रेषण करने का तरीका वो नहीं हो सकता जो उस दिन में 10 बजे अपने ऑफिस जाते समय होगा। समय, काल, परिस्थितियाँ ये सब तय करती हैं कि आपके संप्रेषण का माध्यम क्या होगा। आइए अब हम लोग बात करते हैं संप्रेषण के महत्व की। किसी भी उद्योग के लिए संप्रेषण पर ध्यान देना एक बहुत आवश्यक चीज है। अगर संप्रेषण नहीं होगा उद्योग में तो यह तय मानिए उस उद्योग का जीवन बहुत लंबा नहीं बचेगा। तो सबसे पहला फायदा क्या होगा संप्रेषण का? प्रभावी समन्वय में सहायक। ये संप्रेषण helps in establishing the effective coordination. Effective, यहां पर ध्यान देने वाली बात है, ये संप्रेषण पॉजिटिव भी होता है, नेगेटिव भी होता है। जब आप हंसकर मुस्कुरा करके अपनी कोई बात अपने अधिकारी से, अपने कनिष्ठ से करते हैं तो निश्चित रूप से उसका प्रभाव अधिक होता है। तो संप्रेषण के माध्यम से चूँकि आप अपनी भावनाएँ, अपने विचार दूसरे व्यक्ति तक पहुंचाते हैं और संप्रेषण के बाधाओं को पार करते हुए अपनी बातों से एक दूसरे में सहमत होते हैं या उसको आगे बढ़ाते हैं, तो ये निश्चित है कि उद्योग के लिए ये फायदेमंद स्थिति होती है।
हेल्प्स इन डिसीजन मेकिंग अगर किसी संस्थान में निर्णयन है, सॉरी कम्युनिकेशन है तो ये तय है कि वहाँ पर निर्णयन में सहायता मिलेगी। क्योंकि निर्णयन एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें यदि संस्थान के सभी व्यक्ति सामूहिक रूप से सम्मिलित होंगे तो निश्चित तौर पर, निश्चित रूप से उसमें हमें सहायता मिलेगी और वो निर्णय वास्तविक परिस्थितियों के ज़्यादा नज़दीक होंगे और वास्तविकता से नज़दीक होने के कारण उनका क्रियान्वयन अधिक आसान होगा। इसी प्रकार से कम्युनिकेशन, संप्रेषण, जनसंपर्क स्थापना करने में सहायक सिद्ध होता है। से अच्छे जनसंपर्क को भी बढ़ावा मिलता है तथा जनता की नज़रों में संस्था की ख्याति बहुत बढ़ जाती है। संप्रेषण की सहायता से ही प्रबंधक वर्ग ग्राहकों और कर्मचारी संगठनों के साथ अच्छे संबंध स्थापित करने में सहायक होता है। संप्रेषण का अगला लाभ होता है कर्मचारियों के नैतिक नैतिक बल में वृद्धि। It raises the moral of the employees. प्रभावी संप्रेषण के माध्यम से उच्च प्रबंध अपने कर्मचारियों तक सभी सूचनाओं को समय समय पर पहुंचाता रहता है और कर्मचारियों से सुझाव के रूप में रिवर्स कम्युनिकेशन किया जाता है। चूँकि कर्मचारी अपने आप को प्रबंधन के साथ जुड़ा हुआ महसूस करने लगते हैं, उनको लगता है कि उनके सुझावों संस्था के लिए उपयोगी हैं, इससे कर्मचारियों के नैतिक बल में आशातीत वृद्धि हो जाती है। वर्तमान में भारत औद्योगिक प्रजातंत्र, भारत में औद्योगिक प्रजातंत्र की स्थापना चल रही है। सभी संस्थाओं में औद्योगिक प्रजातंत्र के ऊपर ज़्यादा ध्यान दिया जाता है। तो संप्रेषण, विकेंद्रीकरण और श्रम भागिता के सिद्धांतों का सहारा लेके औद्योगिक प्रजातंत्र का आधार स्तंभ तैयार करता है और संप्रेषण, विकेंद्रीकरण और श्रम सहभागिता की आधारशिला है। यानी कि अगर संप्रेषण के ऊपर पूरी तरह से ध्यान दिया जाए तो संप्रेषण, विकेंद्रीकरण और श्रम सहभागिता स्थापित करने में अपनी पूरा योगदान देता है। प्रबंधकीय क्षमता में वृद्धि, It increases the managerial efficiency. एक सफल प्रबंधक के लिए प्रभावी संप्रेषण का ज्ञान अत्यंत आवश्यक है। प्रबंधकीय दायित्वों के निर्वाह में संदेश वाहन बहुत अधिक सहायक होता है। यदि कोई मैनेजर, कोई प्रबंधक अपनी बात अपने कनिष्ठों तक, अपने साथियों तक पहुँचा ही नहीं पा रहा है तो प्रबंधन क्या करेगा? समय समय पर बिल्कुल उचित रीति से उसको पहुंचाना उसके लिए आवश्यक होता है।
व्यवसाय के लिए जीवन रक्त है। संप्रेषण किसी भी व्यवसाय के लिए जीवन रक्त होता है। Life blood of the business. कितना व्यवसाय बढ़ाना है, कितना सेल करनी है, कहाँ पर हमको माल बेचना है, किनसे संपर्क करना है, किससे माल खरीदना है, ये सब संप्रेषण के प्रभाव है। तो व्यवसाय की सफलता पर्याप्त सीमा तक प्रभावी संप्रेषण पर निर्भर करती है। संप्रेषण प्रभावशाली होने पर संस्था के कर्मचारियों का मनोबल भी बढ़ जाता है। उनको लगता है कि हम एक ऐसी संस्था के साथ कार्य कर रहे हैं जो कि वैश्विक रूप से सबके साथ जुड़ी हुई है। प्रभावी नियंत्रण में सहायक होती है। बड़े आकार की व्यावसायिक इकाइयों की स्थापना की प्रवृत्ति प्रजातंत्र पर अगर निर्भर है तो उनकी नियंत्रण बहुत प्रभावी हो जाता है। संप्रेषण इस नियंत्रण में बड़ा मदद करता है। नेतृत्व, लीडरशिप, लीडरशिप का तो आधार ही संप्रेषण है। अगर किसी व्यवसाय को सफल होना है तो उसे अपने कर्मचारियों के साथ अपने संबंध बेहतर बनाने होंगे, और संबंध बनाने के लिए आवश्यक है कि कर्मचारियों के बीच में, अपने सहयोगियों के बीच में, अपने फॉलोअर्स के बीच में यदि किसी प्रकार का कोई मनमुटाव या किसी प्रकार का अगर कोई दुर्भावना है तो उसे दूर करें। और दुर्भावना दूर करने के लिए, मनमुटाव दूर करने के लिए आपसी बातचीत यानी कि संप्रेषण यानी कि कम्युनिकेशन बहुत आवश्यक है। और अगर बीच में ये संप्रेषण ये दूर हो जाते हैं, मनमुटाव दूर हो जाते हैं, अगर ये दुर्भावना दूर हो जाती है तो कहने की आवश्यकता नहीं है, किसी भी संस्थान में औद्योगिक शांति स्थापित हो जाएगी। औद्योगिक शांति स्थापित हो, नेतृत्व हो, प्रभावी नियंत्रण हो, विकेंद्रीकरण हो, श्रम का सम्मान हो, ये सब अप्रत्यक्ष रूप से या प्रत्यक्ष रूप से संप्रेषण के परिणाम हैं। नतीजा आपको हमेशा एक अच्छा फल फूलने वाला संस्थान प्राप्त होता है।